Hello friends, my name is Mahendra and welcome to your own YouTube channel that is Taxxcenter. आज के वीडियो का सर पर्पस क्या होने वाला है, कुछ दो तीन दिन में मैं दस दस मिनट के आपके लिए वीडियोस बना दूंगा, जिसमें जो आपको कुछ टफ पॉइंट्स लगते हैं, जो कि ऐसा लगता है छूट सकते हैं, वो मैं आपको कराने की ट्राई करता हूं, क्योंकि टाइम कम है, एक मिनट भी आपका वेस्ट नहीं होगा। यहाँ पे दस मिनट से बड़ा मैं वीडियो रखने की ट्राई नहीं करूँगा, क्योंकि आप अगर इसको वन पॉइंट फाइव की स्पीड में देख लेते हैं तो सात साढ़े सात मिनट में आपका ख़त्म होना चाहिए और आपको कुछ अच्छी चीज़ यहाँ से पता चलनी चाहिए जो आपके एग्जाम में काम आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहले आज का जो आपने डिस्क्रिप्शन वगैरह टाइटल देखा रहेगा, 234A B C जो तीन Interest होते हैं जिसमें स्टूडेंट्स लोगों को तकलीफ होती ही है, उसके बारे में कुछ डिस्कशन करते हैं और आपको ये वीडियो के एंड होने तक सब कुछ कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा कि क्या है क्या नहीं है इसमें स्टोरी। सबसे पहले Income tax है कोई भी सब्जेक्ट में अगर आपको Interest का कैलकुलेशन करना है, Interest का कैलकुलेशन करना है तो तीन चीज़ों का पता होना चाहिए, तीन चीज़ें आपके सामने होनी चाहिए। एक होना चाहिए रेट, कौन सी रेट पे Interest लगने लगने वाला है, कौन से अमाउंट के ऊपर Interest लगने वाला है और कितने पीरियड के लिए Interest लगने वाला है। जब तक ये तीन चीज़ें क्लियर नहीं होगी ना, तब तक आप कोई भी Interest नहीं निकाल सकते, कहीं पे भी किसी सिलेबस में आप क्या नहीं निकाल सकते, Interest का कंपटीशन नहीं कर सकते। रेट, पीरियड और अमाउंट। 234A जो है वो एकदम अलग सेक्शन है, हालांकि हम लोग पढ़ते सब साथ में है, पर 234A जो अगर आप अपना मॉड्यूल भी देखोगे वो रिटर्न फाइलिंग वाले चैप्टर में दिया हुआ है और 234B और 234C आपके Advance tax वाले चैप्टर में दिया हुआ है। करेक्ट। तो सबसे पहले हम लोग 234A के बारे में बात कर लेते हैं। 234A एक ऐसा सेक्शन है जो आपके असेसमेंट ईयर से ही चालू होता है और उसमें ही टैक्स आपको, उसके ऊपर ही आपको Interest देना पड़ता है। क्या है क्या नहीं है मैं पूरा इन डिटेल आपको समझा देता हूँ। तो देखो, मैं अपने रिटर्न फाइलिंग वाले चैप्टर पे आ जाता हूँ। इससे पहले एक्चुअली मैंने दस मिनट का रिकॉर्डिंग कर लिया था, पर वो माइक कनेक्ट <laughs> नहीं हुआ था तो वापस कर रहा हूँ, कोई बात नहीं। 234A का Interest क्यों लगेगा? आपको रिटर्न फाइलिंग करना था, आपके ड्यू डेट जो भी थी, जैसे कि जुलाई होगी, अक्टूबर होगी, नवंबर होगी, जो भी आपकी ड्यू डेट थी वहां तक आपको रिटर्न फाइल करना था। या तो आपने रिटर्न ड्यू डेट के बाद फाइल किया, मतलब लेट रिटर्न फाइल किया, या आपने जो रिटर्न है वो लेट फाइल नहीं किया, कभी फाइल ही नहीं किया। दो सिचुएशन, तीन सिचुएशन होगी। या तो आप अपना रिटर्न टाइम में फाइल कर दोगे, अगर टाइम में फाइल कर दोगे तो कोई Interest नहीं लगेगा। अगर रिटर्न लेट फाइल कर रहे हो या रिटर्न कभी फाइल ही नहीं कर रहे हो तो आपके ऊपर 234A का Interest लगेगा। इतना क्लियर है? हाँ सर। सेक्शन का नाम क्या है? Interest for default in furnishing of return. अगर आप रिटर्न फाइल करने में कोई डिफॉल्ट करते हो, गलती करते हो, लेट फाइल करते हो, तो आपके ऊपर क्या लगने वाला है? Interest लगने वाला है।
फिर से याद करो मैंने क्या बोला था, तीन चीज़ें मैंने बोली थी, तीन चीज़ें पता होनी चाहिए, रेट, पीरियड और अमाउंट। सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन है, Interest क्यों लगेगा। अगर आप असेसी फर्निश करता है रिटर्न, इधर ड्यू डेट के बाद फाइल करता है या फिर फाइल करता ही नहीं है तो आपके ऊपर Interest लगेगा। सर रेट, कौन सी रेट से Interest लगेगा? तो आपके लिए गुड न्यूज़ है कि तीनों जो सेक्शन है उसमें सेम ही रेट से Interest लगने वाला है, वन परसेंट पर मंथ और part of the month. Part of the month का मतलब क्या होता है? पार्ट ऑफ द मंथ का बड़ा ही सिंपल मतलब होता है। समझो आपको थर्टी फर्स्ट जुलाई तक रिटर्न फाइल करना था, आपने नहीं किया, अगस्त में भी नहीं किया, पंद्रह सितंबर को आपकी नींद खुलती है और आपने अपना रिटर्न पंद्रह सितंबर को फाइल कर दिया, तो जुलाई तो बाई थर्टी फर्स्ट था तो वो तो Interest लगेगा नहीं। नेक्स्ट मंथ कौन सा आने वाला है जुलाई के बाद? जुलाई के बाद सर आने वाला है अगस्त, अगस्त का वन परसेंट Interest लगेगा। और पंद्रह सितंबर को जो आपने रिटर्न फाइल किया था वो फिफ्टींथ ऑफ सितंबर के भले ही पंद्रह दिन है, आधा महीना है, पर उसका भी आपको क्या लगेगा, पूरा वन परसेंट Interest लगेगा। तो वन परसेंट पर मंथ या पार्ट ऑफ द मंथ, मतलब आधा मंथ है उसको भी हम पूरा काउंट करेंगे for the purpose of interest. सबसे पहले रेट पता चल गई, पीरियड कौन से पीरियड से लेके कहाँ तक Interest लगेगा, मतलब कितने पीरियड तक का Interest लगेगा। देखो जो ड्यू डेट था आपका थर्टी फर्स्ट जुलाई, वहां से काउंट कर लो, मतलब फर्स्ट अगस्त से काउंट कर लो। जब आपने एक्चुअल रिटर्न फाइल कर दिया वहां तक का आप क्या कर दो, Interest भर दो। जैसे अपने केस में फिफ्टीन सितंबर था तो अगस्त के थर्टी वन डेज और सितंबर के कितना पंद्रह दिन, तो कितना हो जाएगा फोर्टी सिक्स डेज का आप क्या करते हो, Interest पे कर दो। समझो आपने रिटर्न फाइल ही नहीं किया तो सर कितने पीरियड का Interest लगेगा? तो Interest लगेगा जब से आपका ड्यू डेट होता है वहां से लेके जब आपका असेसमेंट कंप्लीट हो जाएगा वहां तक आपको क्या देना पड़ेगा, Interest देना पड़ेगा। From due date of return filing till actual return filing तक आपको नॉर्मली Interest देना पड़ता है। अगर आपने रिटर्न फाइल ही नहीं किया तो जब तक आपका कंप्लीशन नहीं होता असेसमेंट वहां तक का आपको क्या करना पड़ेगा, जब आपका असेसमेंट कंप्लीट हो गया, जिस दिन ऑर्डर आ गया उस दिन क्या कर दो आप आ, उतने टाइम का Interest पे कर दो। तीन में से दो चीज़ें पता चल गई है। तीसरी चीज़ क्या होती है, पीरियड, अमाउंट। कौन से अमाउंट के ऊपर Interest लगेगा? भाई बड़ा ही सिंपल सा अमाउंट है, जो टैक्स का अमाउंट है, जितना एक्चुअल अमाउंट ऑफ टैक्स है, आपको दस हज़ार रुपये टैक्स भरना था तो दस हज़ार ले लो, multiply by one one percent per month या पार्ट ऑफ द मंथ, अपने एग्जाम्पल में टू परसेंट हो जाएगा, और मल्टीप्लाई बाय कितना दिन कर दो, फोर्टी सिक्स डेज अपने एग्जाम्पल में ले लो, तो जो अमाउंट आएगा उतना Interest आपको जमा कर देना है। मतलब सर अगर हमारा टैक्स रहेगा ही नहीं तो क्या हमें ये Interest भरना ही नहीं पड़ेगा? बिल्कुल सही बात है, अगर टैक्स देना पड़े तो ही उसके ऊपर Interest दोगे ना, जब टैक्स ही नहीं देना तो कैसा Interest देना है? करेक्ट है। तो अगर टैक्स होगा तो Interest होगा, टैक्स नहीं होगा तो नहीं तो Interest नहीं होगा। तो सर ये बताओ कि टैक्स तो हमारा दस हज़ार था, पर पंद्रह हज़ार रुपया हमारा टीडीएस ऑलरेडी कटा हुआ था, नेट हमें फाइव थाउजेंड रिफंड लेना है, तो भी बेटा आपको टैक्स थोड़ी जमा कराना है, आपको तो रिफंड लेना है, तो वो केस में भी आपको Interest नहीं लगेगा, क्योंकि जो अमाउंट होगा वो डिटरमाइन होगा वन फोर्टी थ्री वन में। वन फोर्टी थ्री वन क्या है, जो इंटीमेशन आपको मिलता है वो वन फोर्टी थ्री थ्री क्या है, आपका रेगुलर असेसमेंट होता है, उसका जो ऑर्डर आता है वो।
इसमें जो आपका टैक्स का अमाउंट है उसमें से रिड्यूस कर दो advance tax, TDS, TCS, 89 का रिलीफ और एएमटी का क्रेडिट, जो अमाउंट आ जाएगा उसके ऊपर आपको क्या करना पड़ेगा, Interest कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो देखो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए, अमाउंट, रेट, Interest अपने को पता चल गया। बस कोई भी क्वेश्चन आए आप सॉल्व कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हो गया 234B का, 234A का Interest. अभी नेक्स्ट आते हैं 234C और 234B के Interest के ऊपर। तो सबसे पहले 234C के Interest पे आएंगे, क्योंकि 234C का Interest जो है वो प्रीवियस ईयर से ही चालू हो जाता है। ये ही एक ऐसा Interest है तीनों में से, ये जो 234C का Interest है, ये ध्यान में रखो कि ये प्रीवियस ईयर में ही लगेगा और प्रीवियस ईयर के लिए ही लगेगा। सब उसके लिए आपको Advance tax के कुछ छोटे से कंसेप्ट जानने पड़ेंगे। Advance tax सर कब कब जमा करना पड़ता है ये आपको पता है, 15 जून, 15 सितंबर, 15 दिसंबर, 15 मार्च। याद करने का तरीका क्या है सर, जो क्वार्टर एंड का मंथ होता है, जून जो मंथ है करेक्ट है, जून में क्वार्टर एंड होता है, अप्रैल में जून का, जून में, तो जून का 15 तारीख ले लिया, करेक्ट है। जुलाई अगस्त सितंबर का क्वार्टर सितंबर में खत्म होता है तो 15 सितंबर ले लिया। अक्टूबर नवंबर दिसंबर, दिसंबर में ख़त्म होगा 15 दिसंबर ले लिया, और मार्च क्वार्टर मार्च में ख़त्म होगा तो 15 मार्च ले लिया। हर सबसे पहले आपको 15 जून तक 15 15 याद रखने के लिए 15% आपको टैक्स भरना पड़ेगा। जितना भी आपका Advance tax लाइबिलिटी आ रहा है अपन कंप्यूट कंप्यूट कर रहे हो, क्लास में मैंने सब बताया था, तो उसका 15% ले लो। 15 सितंबर को क्या करना है, ये 15% में 30% ऐड कर दो, ये 45% में भी 30% ऐड कर दो, और लास्ट में 15 मार्च तक 100% जमा करा दो। तो 15%, 45%, 75% और 100% करेक्ट है, यस सर। तो यहाँ तक आपको इतना 15 जून तक आपको क्या करना पड़ेगा, 15% टैक्स जमा कराना पड़ेगा। 15 सितंबर तक 45%, 15 दिसंबर तक 75%, 15 मार्च तक 100%। अब आप बोलते हो सर मेरे को नहीं कराना जमा, क्या कर लोगे आप, जो करना है कर लो। आप Income tax डिपार्टमेंट वालों को बोलते हो कि हमें नहीं जमा कराना है ये Advance tax, भले ही मेरा Advance tax आ रहा है पर मैं नहीं जमा कराऊंगा, आपको जो करना है वो कर लो। तो ये केस में गवर्नमेंट क्या कर सकती है, गवर्नमेंट Interest लगा सकती है कि भाई मत करो, कोई बात नहीं, जो भी आपका Advance tax का आप डिफरमेंट कर रहे हो वो डिफरमेंट पे आपको क्वार्टर वाइज क्या हम लगाएंगे, Interest लगाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आप ये जून मंथ का Interest, जून मंथ का Advance tax पूरे साल में जमा ही नहीं कराते हो, जब आप रिटर्न फाइल करते हो तो उसके साथ जमा करा देते हो, करेक्ट है। तो यहाँ पे जो 15 जून तक आपको पेमेंट करना था, 15 जून तक का जो Interest था वो आपने पेमेंट नहीं किया, फिर 15 सितंबर तक आपने नहीं पेमेंट किया, 15 दिसंबर का भी आपने नहीं पेमेंट किया और 15 मार्च का भी आपने नहीं पे किया। तो जो जो आप क्वार्टरली Advance tax नहीं जमा करा रहे हो उसका हर क्वार्टर का आपको क्या देना पड़ेगा, Interest देना पड़ेगा। कैसे देना पड़ेगा वो 234C में लिखा है। तो 234C में सबसे पहले बताओ सर अमाउंट क्या होगा। तो अमाउंट जो आपने डिफर किया है, अमाउंट आपको भरना चाहिए था 15%, आपने 15% नहीं भरा तो पूरा अमाउंट आपका जितना भी Advance tax लाइबिलिटी का 15% आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा उतने क्वार्टर का, इंटू 1% पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ।
रेट सेम है, कोई टेंशन की बात नहीं है। और थ्री मंथ्स थ्री मंथ्स के लिए लगेगा हर क्वार्टर के लिए। पर आपको ध्यान रखना है जो लास्ट मंथ होगा, लास्ट क्वार्टर होगा, उसका सिर्फ एक मंथ के लिए ही Interest लगेगा। वो ब्रैकेट में मैंने लिखा है एक मंथ के लिए ही Interest लगेगा। ऐसा कि उसका लॉजिक समझो। देखो ये फिफ्टींथ जून हो गया, फिफ्टीन जून हो गया, करेक्ट है। इसका तीन महीने का Interest था, फिफ्टीन सितंबर का तीन महीने का था, फिफ्टीन दिसंबर का तीन महीने का था। जब फिफ्टीन मार्च आता है तो प्रीवियस ईयर का कौन सा एक मंथ बचता है, एक मार्च ही बचता है। उसके बाद तो असेसमेंट ईयर आ जाता है, यहाँ पे अप्रैल आ जाएगा नेक्स्ट ईयर का। तो ये एक मंथ का ही Interest आपको 234C में देना है, क्योंकि 234C का Interest सिर्फ प्रीवियस ईयर में लगता है, करेक्ट है। तो यहाँ पे थ्री मंथ, यहाँ पे थ्री मंथ, यहाँ पे थ्री मंथ और यहाँ पे वन मंथ, सिंपल है। तो यहाँ ये रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं, याद भी कर सकते हो, पर समझ लो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पे मैक्सिमम कितना, थ्री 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 और वन मंथ का आपके ऊपर क्या लगेगा, Interest लगेगा। 234C देने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपने 15% की जगह 12% भी दे दिया चलेगा। यहाँ पे 45% की जगह 36% दे दिया तो चलेगा। 15% कैसे याद रख, 15% में से तीन कम कर दो, 12%, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव होता है और ट्वेल्व थ्री ज़ा कितना होगा, थर्टी सिक्स होगा, तो ऐसे याद हो जाएगा। भले ही आपने ये चीज़ पॉइंट आपको ध्यान रखना ज़रूरी है, भले ही अगर आपने 12% या 30% भी फर्स्ट और सेकंड इंस्टॉलमेंट में Advance tax जमा करा दिया है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर 234C आपको नहीं देने की ज़रूरत है अगर आपका वो सब चीज़ें हैं, अगर आपको कैपिटल गेन होता है, अगर आपका लॉटरी इनकम होता है, तो उस अगर आपको पता थोड़ी होता है कि भाई लॉटरी कब लगने वाला है, करेक्ट है। तो जब आपको लगा उसके बाद का Advance tax आपको दे देना है, उसके ऊपर Interest भी दे देना है, पर उससे पहले का कोई देने की ज़रूरत नहीं है। Capital gain, first time business income, ये सब होता है। तो फिर बात करते हैं 234B की। 234B भी सेम, अगर आपने Advance tax का नॉन पेमेंट किया या तो पेमेंट नहीं किया या फिर कम पेमेंट किया तो ही आपके ऊपर लगेगा Interest कौन सा, 234B का। पर ध्यान रखने की बात क्या है, ये जो Interest है वो असेसमेंट ईयर में लगेगा, प्रीवियस ईयर में नहीं लगेगा। कब लगेगा, असेसमेंट ईयर में लगेगा। क्लियर है। तो असेसमेंट ईयर में कौन से अमाउंट पे लगेगा, जितना आपने पूरे साल में Advance tax कम पे किया है, क्योंकि वो तो प्रीवियस ईयर में वो Interest लगाना गवर्नमेंट ने बंद कर दिया, अभी असेसमेंट ईयर में 234B का Interest लगा रही है। जो भी आपने Advance tax में पूरे साल में कम पे किया है, रेट क्या लेना है, वन परसेंट पर मंथ या part of the month same है। और पीरियड कहाँ से कहाँ तक लेना है, first April of assessment year, जो आपका ये साल का फर्स्ट अप्रैल है वहां से लेके जब आप एक्चुअली रिटर्न फाइल करके टैक्स लाइबिलिटी का पेमेंट कर देते हो वहां तक आपको क्या कर देना है, Interest पे कर देना है। यहाँ पे भी एक एक्सेप्शन है कि अगर आपने पूरे साल में पिछले साल ninety percent of advance tax जमा करा दिया है, 90% ऑफ Advance tax क्या करा दिया है, जमा करा दिया है, तो आपको Interest पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। गवर्नमेंट समझती है कि भाई यहाँ 10% कम होता है तो चलता है, मतलब 90% या उससे ज़्यादा 92% 95% करा दिया है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप के ऊपर ये एप्लीकेबिलिटी नहीं होगा इंटरेस्ट का। तो उम्मीद करता हूँ कुछ कम टाइम में मैंने ट्राई किया है कि आपको ये चीज़ें समझ जाए। क्वेश्चंस अभी टाइम की कमी है, आपके लिए ही बेटर रहेगा, आप खुद देख लो, कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। आ, चलो bye bye, God bless you, take care.